यहाँ पर हम लेंगे दो किलो कच्चे आम अचार के लिए। आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे कच्चे आम लिए हैं बिल्कुल। आप जब भी आम ख़रीदें तो काट कर ज़रूर देख लें, अगर वो सफ़ेद है अंदर से तो आप ज़रूर ख़रीदें, अगर पीले हैं तो उन आम को आप बिल्कुल भी मत ख़रीदें। आप देख सकते हैं मैंने सभी आम को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब एक कपड़े की सहायता से हम अच्छे से आम को रगड़ के साफ़ करेंगे। इससे क्या होता है, जितनी भी डस्ट या मिट्टी होगी तो वो अच्छे से साफ़ हो जाएगी और हमारा अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इसलिए हमें कपड़े की सहायता से अच्छे से रगड़ रगड़ के आमों को साफ़ कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने सभी आमों को अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम इसे दो मिनट के लिए पंखे के नीचे रख देंगे, जिससे ये अच्छे से पानी सूख जाए। आप देख सकते हैं हमारे सभी आम अच्छे से सूख गए हैं, बिल्कुल भी पानी नहीं है इन पर इन पर। अब हम आम को काटेंगे, हम वो इसके छुरी की सहायता से ऊपर का हिस्सा काट देंगे। आप देख सकते हैं आम हमारे एकदम सफ़ेद है, बिल्कुल भी पीला नहीं है। आम को हम बीच में से काटेंगे। अगर आपके पास आम काटने वाला है तो आप उसकी सहायता से भी काट सकते हैं। मैं छुरी की सहायता से काट रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी साइज़ छोटा या बड़ा रख सकते हैं। और दोस्तों एक चीज़ का आप ध्यान रखना, अगर आम में आपकी जाली हो तो आप उसे ज़रूर हटा दें। तो एक पतली सी जाली होती है, उसे अचार में मत डालना, नहीं तो अचार हमारा ख़राब हो जाता है। हम गुठलियाँ निकाल देंगे इसकी और हम आम की छोटे छोटे पीसेस करेंगे। मैं यहाँ पे छोटे छोटे पीसेस कर रही हूँ। आप अपने अनुसार कोई भी साइज़ छोटा या बड़ा ले सकते हैं। इसी तरह से हम दूसरा आम भी काट लेंगे और इसकी गुठली निकाल लेंगे और इसे भी हम छोटे छोटे दो पीसेस में कट कर लेंगे। इसकी जाली दोस्तों थोड़ी सी मोटी है, कट नहीं रही है, लेकिन आप देख सकते हैं मैंने सभी आम को अच्छे से काट लिया है। दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक बात बताना चाहती हूँ। मैं आपको एक आम दिखा रही हूँ, आप देख सकते होंगे कि देखो काली काली सी दिखाई देती है। इससे क्या होता है, हमारा अचार ख़राब हो जाता है। तो आप क्या करें, आप इसे पानी से अच्छे से वॉश कर लें। इसमें क्या है, आमों में हाँ चैपी होती है, आपके यहाँ क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। इसे हम पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे। इससे क्या होगा, जो कालापन होगा सब पानी में निकल जाएगा और जब हम अचार रखेंगे तो इसका कलर भी सेम हरा ही रहेगा, आम का कलर चेंज नहीं होगा। आप देख सकते हैं इसमें हल्का हल्का कलर आ रहा है ब्लैक। और सभी आम को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब यहाँ पे हम एक टेबलस्पून बड़ी हल्दी पाउडर डालेंगे। यहाँ पर अब हम नमक डालेंगे। नमक यहाँ पे हम दो टेबलस्पून लेंगे बड़ा वाला।
अब सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे। नमक और हल्दी को अच्छे से मिक्स करें और सभी अच्छे से कोट हो जाएँ। इससे क्या होगा, जब हमारा मसाले मिल जाएँगे, अब हम इसे दो चार घंटे के लिए रख देंगे और ये आम अपना पानी छोड़ देंगे। अब हम इसे दो चार घंटे के लिए रख देंगे, जिससे कि आम अच्छे से पानी अपना छोड़ दें। अगर आपके पास टाइम हो तो चार पाँच घंटे के लिए भी रख सकते हैं। अब देखेंगे हम, मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं कितना पानी निकला है आम से। सभी पानी निकल चुका है इसका। इससे क्या होगा कि हमारा अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अब सभी आम को हम एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं हम सभी आम को एक बड़े बर्तन में निकाल रहे हैं। आप इस प्रकार की कोई भी छलनी ले लें जिससे पानी आसानी से निकल जाए और हमारे आम में पानी बिल्कुल भी ना रहे। आप देख सकते हैं आम में से कितना पानी निकला है। इसे हम साइड पर रख देंगे, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं हमारे आम एकदम तैयार हैं। अब हम इसे दो चार घंटे के लिए धूप में सुखाएंगे। अगर धूप नहीं है तो आप इसे पंखे के नीचे भी सुखा सकते हैं। आप देख सकते हैं हमारे आम अच्छे से सूख गए हैं। मैंने इसे धूप में रख दिया था। अब हम अचार के लिए मसाला तैयार करेंगे। यहाँ पे हम लेंगे दो बड़े टेबलस्पून राई, ये पचास ग्राम राई है। और यहाँ पे हम लेंगे एक टेबलस्पून बड़ा कलौंजी, इससे हमारा अचार अचार बहुत ही अच्छा टेस्टी बनता है। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक टेबलस्पून बड़ी मेथी दाना, थोड़ी सी हम यहाँ पर अजवाइन लेंगे और यहाँ पे सौ ग्राम हम सौंफ लेंगे। सौंफ मैंने यहाँ पे मोटी वाली ली है। जब भी आप अचार रखें तो मोटी वाली सौंफ ही लें। अब हम सौंफ को रोस्ट करेंगे। इससे क्या होगा, जो इसका मॉइस्चर मर जाएगा तो हमारा अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इसलिए हमें सभी मसालों को इसी तरह से रोस्ट कर लेना है। सौंफ को हमने रोस्ट कर लिया है। अब हम यहाँ पे मेथी दाना को रोस्ट करेंगे। इसमें हम थोड़ी सी अजवाइन भी साथ में डाल देंगे और इसे भी हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा मेथी दाना बिल्कुल एकदम रोस्ट हो चुका है। हमारी सौंफ ठंडी हो चुकी है। अब हम इसे मिक्सी में डाल के इसे दरदरा पीस लेंगे। हमें ज़्यादा बारीक नहीं करना है। दरदरी सौंफ ही अचार में अच्छी लगती है। आप देख सकते हैं सौंफ हमारी दरदरी पिसी है। बस इसी तरह की हमें सौंफ रखनी है। अब यहाँ पर हम राई भी डाल लेंगे। राई को भी हम बारीक से पीस लेंगे।
आप देख सकते हैं राई भी हमारी पिसकर तैयार हो गई है। राई को हमने रोस्ट नहीं किया है, बिना रोस्ट के ही इसमें डालेंगे। अब हम एक बड़ा बर्तन लेंगे, इसमें हम पिसी हुई सौंफ डालेंगे, पिसी हुई राई डालेंगे। यहाँ पर हम साबुत मेथी दाना लेंगे और अजवाइन, इसे हमने पीसा नहीं है, साबुत ही डालेंगे। अगर मेथी को पीस के डालेंगे तो हमारा अचार कड़वा हो जाएगा। यहाँ पे दो टेबलस्पून कलौंजी लेंगे, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कलौंजी से हमारा अचार बहुत ही अच्छा बनता है। अब यहाँ पे हम दो बड़े टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, इससे हमारे अचार में बहुत ही प्यारा कलर आता है। और यहाँ पे एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। और यहाँ पे हम नमक डालेंगे, नमक यहाँ पे हम चार टेबलस्पून डालेंगे, जिससे हमारा अचार अच्छे से गल जाए। अब यहाँ पे एक tablespoon red chilli flakes डालेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी हम यहाँ पर हींग डालेंगे, इससे हमारे अचार में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। अब हम यहाँ पर तेल डालेंगे। तेल को मैंने पहले गर्म करके ठंडा कर लिया है। आप जब भी मसालों में डालें तो ठंडा तेल करके ही डालें, गर्म तेल डालेंगे तो मसाले हमारे जल जाएंगे, इसलिए हमें ठंडा तेल ही डालना है। और चम्मच की सहायता से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारे मसाले में कितना अच्छा कलर आ रहा है। सभी को हम अच्छे से मिक्स करना है। अब हम यहाँ पर आम डालेंगे, सभी आम डाल लेंगे। और सभी को चम्मच की सहायता से हम अच्छे से मिलाएंगे, क्योंकि सभी मसाले आम में कोट हो जाएं। आप देख सकते हैं सभी मसाले अच्छे से कोट हो चुके हैं। और आप देख भी सकते हैं कि हमारा अचार कितना अच्छा और प्यारा लग रहा है। आप कोई भी एक ऐसा जार ले लें, जार को आप सुखा लें, अच्छे से पोंछ लें, तभी अचार डालें। और सभी अचार को हम एक जार में डाल लेंगे। आप देख सकते हैं हमने इसे जार में डाल लिया है और ये काफ़ी दिनों तक ख़राब भी नहीं होगा और ये अचार बहुत ही अच्छा टेस्टी बनता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना, लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट करके बताना कि आपको हमारी ये अचार की रेसिपी कैसी लगी।